ये सारे टारगेट देने वाले नुवामा है। ये क्लियर बता दूं, मेरी कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, मैं उस पर डिटेल में बात नहीं करूंगा। हम बस स्टॉक की एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि क्या पॉजिटिव है और क्या निगेटिव है। स्टॉक है एनएफएल, तो एनएफएल के लिए भी हम कुछ लेकर आए हैं कि भैया नीम कोटेड यूरिया बनाती है, बायो फर्टिलाइजर और ammonia, nitric acid, ammonium nitrate जैसे इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करती है और मार्केट करती है। कंपनी कुछ ऐसे नए कॉन्सेप्ट पे काम करती है जो इनको बाकी कंपनी से अलग और मजबूत बनाती है, जैसे किसान सुविधा केंद्र, जहां सारे एग्रो प्रोडक्ट फार्मर को एक ही जगह मिल जाते हैं। करंटली इंडिया में कंपनी के पास 100 केएसकेज हैं और आगे इनको बढ़ाने का प्लान है। यूरिया में कंपनी के पास 11.83% का मार्केट शेयर है। रेवेन्यू देखें तो डेटा आपके सामने है कि भैया ओन फर्टिलाइजर से 63.5% का है, यूरिया मार्केट 11.83% का है। तो अब इनके फंडामेंटल को देखते हैं और एक नए नजरिए से देखते हैं। नए नजरिया क्यों बोला कि सबसे पहले अगर नॉर्मल वे में देखेंगे तो डेट 4091 करोड़ का है, ठीक है। वो बैलेंस शीट में देख लेते हैं तो बोरोइंग में आप देखोगे कि मार्च 2021 तक बहुत डाउन था, बट बढ़ा है, ठीक है। वहां पर क्या था, घटा है, यहां पर बढ़ा है। और इसको हम अगर पीयर कंपैरिजन से देखते हैं, सारे फर्टिलाइजर कंपनी से देखते हैं, तो वहां पर अगर आप देखोगे तो आप यहां पर देखोगे कि जो सेल्स का ग्राफ है वो बहुत मजबूत है। अगर क्वार्टरली प्रॉफिट का ग्राफ देखोगे वो बहुत मजबूत है। तो इस तरीके से हम कंपेयर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वहीं पर जब आप फैक्ट में आते हो तो उसका आरओसी, आरओई डेफिनेटली बहुत अच्छा है, ओपीएम भी अच्छा है। तो इस तरीके से हर कंपनी के कुछ पॉजिटिव निगेटिव होते हैं। लेकिन चूंकि इस शेयर को इसलिए लिया कि चूंकि नुवामा ने 100% टारगेट रेज किया है इनके बारे में, ड्यू टू that reason हम इनके फंडामेंटल को ले रहे हैं।